Hello friends, welcome to Roshan ki class YouTube channel. आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इंटरनेट, हमारा आज का जो हमने देखा था लास्ट वीक में, इंटरनेट के दो पार्ट हमने देख लिए हैं। अगर आप लोगों ने वो दोनों पार्ट नहीं देखे हैं तो आज की वीडियो देखने से पहले उस पार्ट को जरूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इंटरनेट के सभी क्वेश्चंस को, जितने क्वेश्चन बनते हैं इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। और ये वीडियो हमारे स्पेशली super tet 2020 के लिए है। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मेरा नाम है रोशन और आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल roshan ki class में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे सभी जो इंटरनेट से रिलेटेड प्रश्न बनते हैं वो सभी प्रश्न इसमें देखेंगे। और ये सभी प्रश्न आपके जो super tet का एग्जाम आने वाला एग्जाम है 2020-2021 का, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को पूरा बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, जब हम किसी वेबसाइट को खोलते हैं तो मुख्य पेज को क्या कहते हैं? आपसे डायरेक्टली ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि अगर हम कोई वेबसाइट खोलते हैं तो वेबसाइट का सबसे पहले जो पेज खुल के आता है उसको क्या कहते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन दिया गया, चार ऑप्शन, फ्रंट पेज कहते हैं, मैजिक पेज कहते हैं, होम पेज कहते हैं या फिर लैंडिंग पेज कहते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका होम पेज कहते हैं उसको। जो वेबसाइट हम खोलते हैं, किसी भी वेबसाइट को अगर हम खोलेंगे तो उसका जो मेन पेज खुल के आता है सामने सबसे पहले, उसको होम पेज कहा जाता है। ठीक, अब इसके बाद देखते हैं हम दूसरा प्रश्न। यहाँ पे यहाँ पे देख लीजिए दूसरा प्रश्न लिखा गया है आपके सामने, भारत में इंटरनेट सेवा का प्रारंभ कब हुआ था, यानी कि इंडिया में इंटरनेट सबसे पहले कब आया था। तो यहाँ पे देख लीजिए चार ऑप्शन आपके पास है, 15 अगस्त 1947 को जब भारत आजाद हुआ था, या फिर 15 अगस्त 1989 को, 26 जनवरी 1995 को, या फिर 15 अगस्त 1995 को। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका है 15 अगस्त 1995। तो ध्यान दीजिएगा, भारत में इंटरनेट की शुरुआत 15 अगस्त 1995 को हुई थी। अब इसके बाद हम देखते हैं तीसरा प्रश्न। यहाँ पे मैं काफी तेजी से प्रश्न दिखा रहा हूं आप लोगों को, बस क्योंकि इसमें आप लोग ऑलरेडी पिछली दो पार्ट अगर आप लोगों ने देखा होगा तो ये सारी चीजें मैं वहां पे पढ़ा चुका हूं। तो अगर मैं उसके ऊपर कुछ प्रश्न नहीं कराऊंगा तो आपको चीजें समझ में नहीं आएंगी कि उससे प्रश्न कैसे बनते हैं। तो यहाँ पे मैं इसके लिए एक पार्ट लेके आ गया हूँ जिसमें मैं सारे प्रश्न दिखा दूंगा आपको। देख लीजिए तीसरा प्रश्न है, इंटरनेट के जन्मदाता किसे कहा जाता है या फिर इंटरनेट का जन्मदाता किसे कहा जाता है। तो आप लोगों को मैंने बताया था अपनी दूसरी वीडियो में कि इंटरनेट का जो जन्मदाता कहा जाता है वो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, विंटन सर्फ को इंटरनेट का जन्मदाता कहा जाता है। तो दोस्तों अब चलते हैं अपने चौथे प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों चौथा प्रश्न है, डब्ल्यू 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 किस प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रोटोकॉल क्या होता है। तो प्रोटोकॉल एक तरीके का एक नियम कानून होता है जो फिक्स रहता है किसी भी काम को करने के लिए कंप्यूटर के लैंग्वेज में, तो उसको कहते हैं प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे पूछा गया आपसे प्रश्न, डब्ल्यू डब्ल्यू किस प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। तो यहाँ पे आप सभी को पता होगा कि मैंने अपनी क्लास में पढ़ा रखा है दूसरी क्लास में कि डब्ल्यू डब्ल्यू जो है वो एच टी टी पी प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। आपने देखा होगा कोई वेबसाइट आप खोलते होंगे तो उसके पहले एच इस तरीके से लिखा रहता है, लिख के मैं दिखा देता हूँ, एच टी टी पी इस तरीके से देखे होंगे लिखा रहता है। उसके बाद डब्ल्यू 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 डॉट उसके आगे उस वेबसाइट का नाम डोमेन लिखा रहता है, गूगल डॉट कॉम या फिर कुछ भी। तो ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू है वो एच टी टी पी प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। अब इसके बाद हम देखते हैं पांचवा प्रश्न। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं पांचवा प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध हुई? तो ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके एग्जाम्स में आ चुका है ये, तो ये आपको ध्यान से देख लीजिएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि पूरी वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे बहुत से ऐसे प्रश्न हैं जो कई बार एग्जाम्स में आ चुके हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है, भारत में सर्वप्रथम जो है वो सिक्किम राज्य था, उसमें टेलीफोन डायरेक्टरी में इंटरनेट का उपयोग हुआ था, इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई गई थी। इसके बाद हम देखते हैं अपना छठवां प्रश्न। यहाँ पे मैं टाइम नहीं लगाऊंगा, काफी जल्दी जल्दी, क्योंकि प्रश्न ही बताना है, तो मैं बस आपको समझा चुका हूँ पिछले दो वीडियोज में, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको सीधे आंसर बताऊंगा क्वेश्चन पढ़ने के बाद। तो यहाँ पे देख लीजिए, भारत की पहली राजनीतिक पार्टी कौन सी है जिसने इंटरनेट पर अपनी वेबसाइट बनाई? तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत की जो राजनीतिक पार्टियां हैं उसमें से ये कौन सी ऐसी पार्टी है जिसने सबसे पहले इंटरनेट पे अपनी वेबसाइट बनाई थी। तो यहाँ पे देख लीजिए चार ऑप्शन है, लोक जनशक्ति पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, समाजवादी पार्टी या फिर भारतीय जनता पार्टी। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका भारतीय जनता पार्टी, यानी कि बीजेपी ने इंटरनेट पर सबसे पहले अपनी वेबसाइट बनाई थी। अब इसके बाद देखते हैं सातवां प्रश्न, वेब पेज का एक वर्ड जिसे क्लिक करने पर दूसरा डॉक्यूमेंट खुल जाता है उसे क्या कहा जाता है? जैसे कि अगर वेबसाइट पे किसी वेबसाइट पे जाते हैं, ये वेबसाइट मान लेते हैं हम, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, कुछ भी लिखा हुआ है, तो यहाँ पे अगर कोई चीज लिखा हुआ है, मान लीजिए यहाँ पे लिखा है रोशन, roshan ki class, तो इस पे क्लिक करते ही roshan ki class यूट्यूब चैनल पे चले जाते हैं। अगर यहाँ पे कोई वेबसाइट है, मान लीजिए फेसबुक पे, फेसबुक पे गए हैं, वहां पे लिखा है roshan ki class और इस पे क्लिक करने पे आप roshan ki class यूट्यूब चैनल पे चले जाते हैं। तो मेरा बताने का बस यही मतलब है कि किसी भी एक लिखी हुई चीज पे क्लिक करने पे आप किसी दूसरे चीज पे चले जाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन दिया गया एंकर, रेफरेंस टेक्स्ट, हाइपरलिंक या फिर नया पेज कोई कहते हैं उसको। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है हाइपर लिंक, उस चीज को हाइपर लिंक कहते हैं। उस जो चीज लिखी रहती है, जैसे roshan ki class लिखा गया तो उसके पीछे कोडिंग के जरिए एचटीएमएल कोड होता है, एचटीएमएल कोड के जरिए वहां पे लिंक लगा दिया जाता है। लिंक मतलब उस वेबसाइट का यूआरएल या फिर उस वेबसाइट का डोमेन लगा दिया जाता है जिस वेबसाइट को पे आपको भेजना होता है उस यूजर को, तो वहां उसको हाइपर लिंक कहते हैं। अब देखते हैं हम अपना आठवां प्रश्न। यहाँ पे देखिए दोस्तों आठवां प्रश्न ये देश के बारे में है, तो ये जो देश के बारे में प्रश्न रहेगा वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जो क्वेश्चन ज्यादातर पूछे जाते हैं वो देश से पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि जो पुराने प्रश्न हैं जो सभी को पता हो चुके हैं लगभग, तो वो प्रश्न अब नहीं पूछे जाते। इसलिए जो नए प्रश्न बन रहे हैं यहाँ पे जो इंडिया से रिलेटेड हैं वो प्रश्न आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए उसी प्रकार का एक प्रश्न है, देश का प्रथम साइबर अपराध पुलिस स्टेशन कहाँ पे बनाया गया? तो दोस्तों इसमें चार ऑप्शन है, लखनऊ, पटना, मुंबई या फिर कटक। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है देश का प्रथम साइबर अपराध पुलिस स्टेशन जो है वो आपका कटक यानी कि ओडिशा में बनाया गया है। अब यहाँ पे है नौवां प्रश्न, इस प्रकार के प्रश्न भी आपको देखने को मिल जाते हैं। गूगल, याहू, बिंग ये सब क्या है आपसे पूछ लिया गया, तीन चीज, तीन नाम दे दिए गए हैं, गूगल, याहू, बिंग। तो आपसे पूछ लिया गया है कि इसमें से ये कौन सी चीज है। तो यहाँ पे ऑप्शन है इंटरनेट ब्राउजर है, ये इंटरनेट सर्च इंजन है, इंटर ईमेल प्रोवाइडर है, या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो जो है गूगल, याहू और बिंग ये आपके इंटरनेट के सर्च इंजन है। तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है इस क्वेश्चन का आंसर। अब देखते हैं अपना दसवां प्रश्न, ईमेल के जन्मदाता कौन है। यहाँ पे आपको बताना है, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया कि ईमेल के जन्मदाता कौन है, तो अगर उसको आपने देखा है बहुत ध्यान से तो आप इस क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे। तो ईमेल के जन्मदाता है यहाँ पे दोस्तों रे टॉमलिंसन। इन्होंने यहाँ पे मैं लिख देता हूं 1971 में पहली बार दो कंप्यूटरों के बीच मैसेज को, ईमेल को भेजा था। 1971 में रे टॉमलिंसन ने। इनको ईमेल का जन्मदाता भी कहा जाता है। अब आपको यहाँ पे आपको देख सकते हैं, यहाँ पे ग्यारहवां प्रश्न है, इंटरनेट निम्न में से किससे संबंधित है? ईथरनेट, सॉरी ईथरनेट है यहाँ पे देख लीजिए ध्यान से, ईथरनेट निम्न में से किससे संबंधित है? लैन से है, मैन से है, वैन से है, या फिर इनमें से किसी से भी संबंध नहीं है ईथरनेट का। आपको यहाँ पे फुल फॉर्म में बता देता हूँ, अपनी पिछली वीडियोज मैंने बता रखा है, अगर नहीं देखा तो आप वहां भी देख सकते हैं। यहाँ पे मैं बता देता हूँ, लैन का होता है लोकल एरिया नेटवर्क, मैन का होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वैन का होता है वाइड एरिया नेटवर्क। जो इंटरनेट होता है वो वाइड एरिया नेटवर्क पे काम करता है। लेकिन यहाँ पे ईथरनेट पूछा है तो ईथरनेट आपका जो होता है वो लैन से संबंधित होता है। लैन में हम जो इंटरनेट का यूज नहीं करते हैं, अपने लोकल एरिया के लिए एक वायर का यूज करते हैं जिससे हम अपना डाटा ट्रांसफर करते हैं। तो उस वायर को जो, जिस वायर का हम यूज करते हैं उस वायर को ईथरनेट कहते हैं। अब यहाँ पे बारहवां प्रश्न देख सकते हैं आप, बारहवां प्रश्न है, इंटरनेट में जो देखते होंगे Google dot com, Yahoo dot com, Facebook dot com, तो यहाँ पे इंटरनेट में जो कॉम होता है डोमेन का संबंध किससे होता है, यहाँ पे आपको बताना है। चार यहाँ पे चीज लिखी गई है, आपको बताना है जो कॉम होता है उसका क्या मतलब होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए, कला से संबंधित होता है वो, व्यापारिक संस्था होती है, संस्था किसी संस्था से संबंधित होता है, या फिर शिक्षा से संबंधित होता है। तो कॉम का मतलब होता है कॉमर्शियल, तो कॉमर्शियल मतलब वो एक तरीके का व्यापारिक संस्था होता है वो। तो यहाँ पे आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब देखते हैं अपना तेरहवां प्रश्न। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं तेरहवां प्रश्न पूछा है आपसे, वाईफाई का पूरा नाम क्या है। बहुत लोग जानते हैं, सभी डेली यूज कर रहे होंगे वाईफाई। तो इसका आप फुल फॉर्म बताइए कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है वायरलेस फ्रीक्वेंसी, वायरलेस फास्ट, तीसरा है वायरलेस फिडेलिटी और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो वाईफाई का जो पूरा नाम होता है वो होता है वाईफाई वायरलेस फिडेलिटी। इसको आप ध्यान दीजिएगा, ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
अब देखते हैं हम चौदहवां प्रश्न। चौदहवां प्रश्न देख लीजिए, यहाँ पे लिखा गया है आईएसपी का संक्षिप्त रूप क्या है। मतलब आईएसपी का एक तरीके से पूछ रहा है किसका संक्षिप्त रूप है। यहाँ पे आईएसपी का फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो आपको बताना है कि इसमें से चारों ऑप्शंस में से आईएसपी का फुल फॉर्म क्या है। इंडियन सर्विस पॉइंट है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, इंटरनेशनल सर्विस पॉइंट है, या फिर इंटरनेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है। तो यहाँ पे जो आईएसपी होता है वो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, यानी कि बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। और जो आईएसपी होता है जो हमको इंटरनेट प्रोवाइड करता है, जैसे वोडाफोन है, एयरटेल है, जियो है, ये सब आपके आईएसपी ही हैं। इंडिया में ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है। उसके बाद देखते हैं हम पंद्रहवां प्रश्न, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। ईमेल आप लोग भेजते होंगे जनरल वे में, डेली लगभग किसी न किसी को ईमेल भेजते होंगे अपने काम से। तो आपसे यहाँ पे पूछा गया है ईमेल में जो बीसीसी का होता है उसका पूरा नाम क्या है। आपने देखा होगा आप ईमेल अगर भेज रहे हैं तो वहां पे इस तरीके से टू लिखा होगा, जिसका मेल आईडी यहाँ पे आप डालते हैं। उसके नीचे आप देखेंगे तो एक ऐसे लिखा होता है सीसी और उसके आगे लिखा होता है बीसीसी। तो यहाँ पे इस बीसीसी का फुल फॉर्म पूछा है, क्या होता है बीसीसी का फुल फॉर्म। तो यहाँ पे बीसीसी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए, पहला ऑप्शन है ब्लाइंड कूपन कोड, दूसरा है बोल्ड कार्बन, कार्बन कॉपी, तीसरा है ब्लाइंड कार्बन कॉपी और चौथा है ब्लैक कार्बन कॉपी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। इसका मतलब मैं बता दूं आपको कि इसका यूज क्या करते हैं और क्यों किया जाता है इसका यूज। आप किसी को मेल भेज रहे हैं, यहाँ पे आपने मेल भेजा, किसी का मेल आईडी यहाँ पे डाला, मान लीजिए roshan ki class at the rate Gmail dot com यहाँ पे डाला, और आप ये चाहते हैं कि ये जो मैसेज मेल हम मुझे भेज रहे हैं, रोशन की क्लास यूट्यूब चैनल को भेज रहे हैं, उसके साथ ही साथ वो मेल आप किसी और पर्सन को भेजना चाह रहे हैं, बट वो मुझे नहीं दिखाना चाहते कि roshan ki class at the rate Gmail dot com को जब मेल जाए तो उसको ये ना दिखे कि और ये मेल किसको भेजा गया है। तो यहाँ बीसीसी पे क्लिक करेंगे तो एक बॉक्स ऐसे और खुल के आएगा, उसमें आप मेल आईडी डाल सकते हैं, कितने भी मेल आईडी यहाँ पे डाल सकते हैं। आप जो ऊपर टू में लिखे रहेंगे उस बंद, उस आदमी को, उस मेल आईडी वाले को ये नहीं दिखेगा कि ये मेल कितने लोगों को भेजा गया है, या फिर यहाँ पे जितने लोग हैं उनको ये नहीं दिखेगा कि ये मेल और कितने लोगों को भेजा गया है। इसलिए बीसीसी का यूज करते हैं, ब्लाइंड कार्बन कॉपी का यूज करते हैं। अगर आप सीसी कर देंगे, सीसी में ये देख, देखने को पता मिल जाता है कि टू किसको भेजा गया है मेल। आप देखते होंगे अगर मेल किसी को भेजें उसमें जाके डिटेल चेक करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि टू में एक मेल लिखा दिखेगा, उसके बाद जितने लोगों को मेल भेजा रहेगा उनका मेल आईडी नीचे लाइन से लिखा रहता है। तो वो सीसी में अगर आप मेल आईडी लिखेंगे किसी का तो वो दिखता रहेगा। कार्बन कॉपी इसका मतलब होता है और बीसीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अब देखते हैं अपना सोलहवां प्रश्न। सोलहवां प्रश्न देख सकते हैं, यहाँ पे पूछा गया है आपसे डब्ल्यू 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 के आविष्कारक कौन है। अभी मैंने बताया कि उसका, इनका जो शुरुआत हुआ था वो कब हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि डब्ल्यू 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 के आविष्कारक कौन है, तो इनका नाम बताना है आपको। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका सोलहवां, सोलहवें का ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, टिम बर्नर्स ली, जिन्होंने डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया था।
अब इसके बाद सत्रहवां प्रश्न भी देख लेते हैं, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट रखता है। तो यहाँ पे पूछा है आपसे यूआरएल किसका संक्षिप्त रूप है। आपको यूआरएल का यहाँ पे फुल फॉर्म बताना है। ये एग्जाम्स में आ चुका है प्रश्न, बीएड के एग्जाम में आ चुका है, तो हो सकता है कि आपके एग्जाम्स में super tet के एग्जाम में भी पूछ ले ये। तो यहाँ पे आपको बताना है कि यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है। तो यूआरएल का यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, uniform resource language, uniform resource locator, user resource locator या फिर यूनिफॉर्म राइट लोकेटर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है बी ऑप्शन, आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर आपका यूआरएल का फुल फॉर्म होता है। अब देखते हैं हम अपना अठारहवां प्रश्न। यहाँ पे आप देख सकते हैं अठारहवां प्रश्न पूछा है आपसे, इंटरनेट का शुरुआती नाम क्या था। तो इंटरनेट का मतलब ये मेरा बताने का मतलब यहाँ इस क्वेश्चन से कि इंटरनेट का शुरुआती नाम इंटरनेट नहीं था। तो यहाँ पे आपसे आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, आरपानेट, इंटरनेट, इंट्रानेट या फिर सैटेलाइट। आपको बताना है इंटरनेट का शुरुआती नाम इन चारों ऑप्शन में से कौन सा था। तो यहाँ पे मैं बता दूं आपको कि इंटरनेट का जो शुरुआती नाम था वो था आरपानेट। आशा करता हूं आप लोगों को ये ध्यान में रहेगा, इस चीज को आप नोट करते रहिएगा। आपको मैं जितने भी प्रश्न बता रहा हूँ वो लिख लीजिएगा। आप जो भी अभी लिखे थे इंटरनेट के बारे में, दो क्लासेस मैंने आपको पढ़ा दिया था इंटरनेट, तो उसी के बाद आप प्रश्न लिखते जाइए, आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार के प्रश्न उस चैप्टर से बनते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए आपसे उन्नीसवां प्रश्न है, ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस तरीके का प्रश्न पूछ लेता है, आप लोगों को अगर नॉलेज नहीं है डिटेल में तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए पूछा है आपसे निम्न में से कौन सा सर्च इंजन है। यहाँ पे इससे इस तरीके से एक प्रश्न और बनता है कि निम्न में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है। बाकी सारे आपको सर्च इंजन का नाम दे देंगे और एक ऐसा नाम दे देगा जो सर्च इंजन से मिलता जुलता होगा, तो आपको बताना होगा कि कौन सा नहीं है। परंतु यहाँ पे आपसे सर्च इंजन पूछा है कि कौन सा सर्च इंजन है। तो यहाँ पे अगर आपको सर्च इंजन के बारे में पता होगा, उनके कम से कम आठ दस नाम पता होंगे, तभी आप बता पाएंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, Mozilla, Google Chrome, Netscape Navigator या फिर यांडेस्क। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि मोजिला जो है ये आप, आपका ब्राउजर है, गूगल क्रोम जो है वो एक ब्राउजर है, नेटस्केप नेविगेटर ये आपका ब्राउजर है और ये आपका आईफोन और एप्पल में काम करता है, और ये यांडेस्क जो है वो आपका एक सर्च इंजन है जो वर्ल्ड का थर्ड सबसे सेफेस्ट सर्च इंजन माना जाता है। ये आपका एक तरीके से सर्च इंजन ये रूस का है सर्च इंजन। जैसे ये गूगल जो है वो अमेरिका का है, बनाया है अमेरिका वाले ने, उसी तरीके से जो यांडेस्क है उसको रूस ने बनाया है। अब इसके बाद देख लेते हैं अपना बीसवां प्रश्न जो आज के क्लास का ला, लास्ट प्रश्न है। ये बीस प्रश्न आपके इंटरनेट से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न बन रहे थे, तो मैं आपको यहाँ पे बीस प्रश्न लेके आया हूँ। यहाँ पे आपसे पूछा है वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कि जो अभी मैंने दिखाया कि डब्ल्यू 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 इसी का फुल फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब, ये कब शुरू हुआ था? तो दोस्तों डब्ल्यू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ नवासी में। आशा करता हूं आप लोगों को ये बीसों प्रश्न अच्छे लगे होंगे। अगर आप लोगों को ये प्रश्न अच्छे लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिया करिए और पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं रेगुलर बेसिस पे एक एक वीडियो, दो दो वीडियो लाने की कोशिश करता हूं, जिससे आप लोगों की जानकारी बढ़ती रहे। और कल की वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कंप्यूटर्स के बारे में, Computer का फंडामेंटल, Computer के बेसिक्स कल शुरू करूंगा। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। और जल्दी ही मैं आप लोगों के लिए एक बीएड सेकेंड सेमेस्टर का गेस्ट पेपर लेके आऊंगा। गेस्ट पेपर कह लीजिए या फिर मॉडल पेपर कह लीजिए। तो यहाँ पे मैं सभी सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का यहाँ पे बीएड सेकेंड सेमेस्टर का मैं पहले ले आऊंगा। तो उसके लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए। आप Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ ध्यान दीजिए कि आप बेल आइकन को भी दबा के रखें, जिससे मैं आप लोगों के लिए वहां पे अगर कोई पेपर अपलोड करता हूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और उस पेपर को मैं काफी दो तीन साल के पेपर्स का एनालाइज करके आप लोगों के लिए एक पेपर बना रहा हूं। तो उस पेपर को आप एक बार लिख के याद कर लीजिएगा। हो सकता है कि उसमें से काफी क्वेश्चंस आपको एग्जाम्स में देखने को मिले और कुछ नहीं होगा तो आपकी कम से कम प्रैक्टिस हो जाएगी। तो दोस्तों आप Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें, इस वीडियो को शेयर करिए जिससे सब जो super tet की तैयारी करना चाहता है उसकी हेल्प हो सके, और इस वीडियो को बस एक लाइक कर दीजिए दोस्तों। तब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।